यहीं से चालू होगा, यहीं फर्स्ट स्टेप बनेगा यहाँ से। तो आप लोग देख सकते हैं अब वहाँ से पहले चौताल बनाते हैं ऊपर में। तो दोस्तों इधर से आप सीढ़ी ठोकना शुरू कर दिए हैं, सेटरिंग करना। यहाँ ये कलम ढला गया है कल, अब यहाँ तल्ली लगा रहे हैं। इसके बाद इधर थोड़ा आगे बढ़ा के है यहाँ लैंडिंग इसका चौताल। तो इधर अभी यहाँ सेटरिंग करेंगे, तल्ली लटका दिए हैं। तो चलिए फिर इधर लगाते हैं। तो कुछ इस टाइप का बना लिए हैं पहले से, ताकि यहाँ लगाने में आसानी हो। नीचे ही बना लिए, ऊपर ले जाके ठोकने में ठीक नहीं रहता है। तो यहाँ कुछ इस टाइप का लग जाएगा। इसको अभी कांटी नहीं मारे हैं, इसको आप लोग देख सकते हैं इसमें कांटी नहीं मारा हुआ है। उसको थोड़ा सा ऊपर नीचे लेवल में लाने के लिए इसको छोड़ दिए हैं, फिर अभी उसको लेवल में लाएंगे तो फिर कांटी मारेंगे। तो पहले इसको ठोकते हैं, बनाते हैं। तो इधर कुछ इस टाइप का ठोका रहा है। तो दोस्तों इसको कल हम लोग ढाले थे शाम में, और आज शाम हो गया है। हम लोग को सेटरिंग करने नहीं बनेगा, यहीं से शुरू करेंगे सेटरिंग करना। तो इसको हटा लेते हैं, फिर यहाँ बीम भी बांधना है। तो पहले इसको सेटरिंग को खोलते हैं, इसके बाद फिर इधर सेटरिंग करेंगे आगे सीढ़ी के लिए। तो देखते हैं कैसा बनता है। तो इसको हम लोग हटा रहे हैं, 24 घंटा हो गया, कल शाम को ढाले थे और अभी तक तो ठीक ही दिख रहा है। इधर ठीक निकला है अभी, इधर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पट रहा था थोड़ा बहुत तो ये कोना कोने छोड़ेगा, अभी भी कच्चा है, नहीं हटाना था लेकिन इधर हम लोग को बनाना है तो हटाना तो पड़ेगा। तो ये हट गया। तो दोस्तों अब ये वाला खुल गया। अब यहाँ हम लोग को 10 इंची तल्ली ठोकना है इसके लेवल पर, इसके बाद फिर इधर बनाएंगे आगे। तो चलिए पहले इसका तल्ली बना लेते हैं 3 फीट का। अब ये वहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक ये 20 फीट चढ़ना है अभी, वहाँ से वहाँ तक, और 20 सेंटर में 10 फीट पर दे दिए हैं उसको। अभी हम लोग यहाँ ठोकेंगे, यहाँ से 10 फीट है उधर, और यहाँ से भी इधर 10 फीट है, यानी थोड़ा सा 6 इंची कम हुआ है इधर उस। तो पहले सेटरिंग करते हैं इसको इधर। तो आप लोग को बताते रहेंगे जितना हमको पता है, और आप लोग भी बताइए कि कहाँ गलत है कहाँ सही है। इधर बांस उस काट लिए हैं, इधर बना लिए हैं बल्ली, और इसके लिए चैनल भी बना लिए हैं 2 पार्ट में, एक पार्ट इधर रहेगा एक पार्ट उधर रहेगा। चैनल भी बन गया है, और उधर वो सीढ़ी जो स्टेप बनेगा उसके लिए भी बना लिए हैं। तो पहले इधर ठोक लेते हैं, इसके बाद फिर देखेंगे। आज सेटरिंग पूरा कर लेंगे, इसके बाद कल छड़ बांधना है। और इसको हम लोग डायरेक्ट दे दिए हैं, यहाँ से लेकर पूरा लंबा है ये, लगभग 32 फीट है, तो सीधे जा रहा है ये। और इधर थोड़ा एक्स्ट्रा भी दे दिए हम लोग छड़ जो 10 mm का है। इसमें इधर पूरा मिट्टी भरा हुआ है, तो यहाँ से तो हटा लिए हम लोग, और यहाँ भरा हुआ है, एक बल्ली यहाँ पड़ रहा है, तो थोड़ा सा दिक्कत हो गई, ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है। और इधर से भी हम लोग मिट्टी हटा लिए हैं, अगर इसी पर रखते तो क्या होता है कि नया मिट्टी है, जैसे कलम खोदाया हुआ है वो मिट्टी इधर आएगा, उसी पर रखाएगा ईंटा जो है बल्ली, तो ऊपर लोड पड़ेगा तो बैठते जाता है और वैसे में ही टेढ़ा हो जाता है। तो ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है, हम लोग कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए ठोकते हैं, पहले हम लोग इधर नीचे साइड बना लेंगे यहाँ से पहले। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इधर बारिश हो रहा है पूरा, इधर अभी इधर ही हम लोग को सेटरिंग ठोकना है, लेकिन देख रहे हैं कैसे कीचड़ हो जाएगी इसमें, पाँव पूरा पैर में पकड़ेगा अगर इसमें चलेंगे तो, और पानी गिर ही रहा है अभी। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इधर हम लोग का काम नहीं हो पाएगा अभी, तो कुछ कुछ काम करना होगा अंदर में। तो चलिए देखते हैं इसका। तो पहले हम लोग इसमें जो सीढ़ी में लगता है साइड में उसका स्टेप बनाते हैं पटरा को काट के। अभी तो इधर बारिश हो रही है तो बाहर काम नहीं होगा, इसके लिए हम लोग इसको स्टेप बनाते हैं। ये जो पटरा हम लोग 6 इंची का छांटे हैं, इधर हल्का हल्का पटरा चाहिए जो कि कांटी मारने से ना फटे, तो उस टाइप का हम लोग को पटरा का जरूरत पड़ा। तो ये उसे हल्का पटरा है और 10-10 इंची में इसको काटेंगे, फिर उसको बीच में से ऐसे दो भाग कर देंगे, वो स्टेप बन जाएगा लगाने के लिए। लगभग 20-21 हम लोग को चाहिए, तो उसको पहले काट लेते हैं। तो हाँ, इधर भी 10 इंची और इधर भी 10 इंची काट रहे हैं। इस टाइप का इसको काटेंगे, फिर इसको बीच में से इसको दो भाग कर देंगे। तो पहले काट लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग पूरा काट लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों इधर पूरा हम लोग का कंप्लीट हो गया काट के। अब बरसात रुक गया है, अब इधर हम लोग सेटरिंग ठोकना है। वो अभी तो इधर चैनल उनल बना लिए हैं। अब इसमें हम लोग पाँव रखते हैं तो पूरा पाँव में तो पकड़ेगा अभी। इधर काम हो रहा था, पानी आया तो भागे, फिर बना रहे थे, फिर पानी भरा हुआ, फिर भी काम करना है अभी। ठीक है, अभी इसको ठोकते हैं। शुरू किए थे, पानी रुक गया है, पानी गिरना बंद हो गया है। मतलब चैनल लगा दिए हैं इधर पूरा। अभी फिर इसमें पटरा मारेंगे और पलाई लगाएंगे। और नीचे इस टाइप का लगाए हुए हैं, इधर सपोर्ट के लिए कुछ इस टाइप का इधर लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और इधर भी वैसे ही लगा हुआ है।
और बल्ली के नीचे हम लोग इस टाइप का दे रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। इधर कहीं कहीं ज़्यादा ईंटा लगा है, ये सही नहीं लगा है, ये बीच में होना चाहिए। और यहाँ गीला मिट्टी है, अभी यहाँ गीला मिट्टी है तो डबल ईंटा कर करके दे रहे हैं ताकि नहीं बैठे, कोशिश कर रहे हैं। और ज़्यादा बल्ली लगाए हैं, आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा ज़रूरत से ज़्यादा लगा दिए हैं ताकि इधर नीचे देख रहे हैं आप लोग, यहाँ बैठ सकता है, धंस सकता है। अभी यहाँ कलम खुदाया था और पहले भी जो घर बना था उस समय का मिट्टी भरा हुआ था, वो अभी नहीं बैठा है, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा ईंटा दे दे के या तो पटरा लगा लगा के कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं इसको कुछ इस टाइप का एकदम सीधे फ्लाइट ठोक दिए हैं, यहाँ से वहाँ तक, वहाँ से लेकर यहाँ तक ये 22 फीट है। तो आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप का। और अभी हम लोग पलाई को लगाएंगे, जो यहाँ 3.5 फीट का, इसी को इसमें लगा देंगे।